तो कैसे आप सभी लोग, एक बार फिर से वेलकम है आपका मेरे YouTube channel study with yogesh में। सबसे पहले तो आप सभी लोगों को कृष्णा जन्माष्टमी की हार्दिक शुभकामनाएँ। भगवान करे कि अगला जो जन्माष्टमी है आप जॉब के साथ मनाएं। और आज से हम लोग एक नई सीरीज यानी जो भूगोल की डिमांड बहुत लंबे समय समय से आती है कि सर ज्योग्राफी पढ़ा दीजिए, ज्योग्राफी पढ़ा दीजिए, हम लोग आज से उसकी शुरुआत करने जा रहे हैं। और ये आज आपका बेसिक क्लास होगी, यानी एक जनरल क्लास होगी जिसमें मैं आपको हल्का आइडिया दूंगा कि किस तरीके से हम लोगों ने मतलब आगे बढ़ना है, किस टाइप के क्वेश्चन करने हैं। उसके बाद इसी में आपका क्या होगा, world geography की क्लास इंक्लूड होगी, यानी indian and world geography दोनों इंक्लूड होगी। और आपका ये एनसीईआरटी की क्लास होगी, क्योंकि एनसीईआरटी से बाहर आपका क्वेश्चन आता नहीं है। अगर आपने लूसेंट घर पे पढ़ी है, एनसीईआरटी अगर आप पढ़ रहे हैं तो उससे बाहर आपका क्वेश्चन नहीं आएगा। जीएस की इसी प्रकार की क्लासें हमारी चलने वाली हैं और एनसीईआरटी जैसी जीएस की क्लासेस खत्म होंगी तो आप मान के चलिए जीएस के क्वेश्चन आपके गलत नहीं होंगे, ये मानते हुए कि आपने लूसेंट हल्का फुल्का घर पे उसका आइडिया लिया हुआ है। ठीक है, देखिए हम लोग शुरुआत करते हैं बिना मैप के। अब जैसा भी बना है ये तो आपको सिर्फ समझाने के लिए है, बिना मैप खोले मत पढ़ना इस क्लास को, यानी आपको किसी भी केस में मैप अपने पास रखना होगा, मैप के साथ ही पढ़ाई करोगे। लिखने से ज़्यादा ध्यान देखने पे भरोसा करना है, क्योंकि भूगोल है, देख के ज़्यादा काम बनता है ना कि लिख के। ठीक है, जैसे आप किसी चीज़ को विजुअलाइज करोगे, किसी चीज़ को देखोगे तो वो ज़्यादा बेहतर तरीके से आपके दिमाग में बैठेगा इन कंपेयर टू रटना या उसको लिखना। ठीक है, तो Indiangeography हम लोग, Indiangeography क्या आपको सिर्फ एनसीईआरटी के क्वेश्चन करा रहा हूँ मैं, और एनसीईआरटी के क्वेश्चन जो जो आपके एग्जाम की दृष्टि से इंपॉर्टेंट हो सकते हैं वो मैं आपको बताऊंगा। ठीक है, ये देखिए हमने एक मैप ड्रॉ किया हुआ है। सबसे पहले हमने ये देखना है भारत, देखो बेसिक क्लास है, अब मत कहना सर क्या क्या पढ़ाने में लगे हुए इतना हल्का। ठीक है, भारत किस गोलार्ध में, सबको आता है भारत उत्तरी गोलार्ध में। ठीक है, अब आप कहोगे सर ये गोलार्ध क्या होता है, सिंपल सी बात बताना। देखो सपोज अगर आपका ये आ, क्या है ग्लोब है, इसमें क्या किया गया है, पृथ्वी को दो बराबर भागों में बांटा गया है काल्पनिक रेखा के माध्यम से, जिसको विषुवत रेखा या इक्वेटर कहते हैं, यानी जीरो डिग्री। ठीक, इसके नॉर्दर्न पोर्शन में जितने भी देश होंगे या जो भी पोर्शन होगा इसको उत्तरी गोलार्ध बोला गया है, और इसके दक्षिण में जो भी होगा उसको दक्षिणी यानी साउथ क्यों क्या बोला गया है, दक्षिणी गोलार्ध। साथ ही साथ इसके बीचों बीच जो कि ग्रीनविच ब्रिटेन से होते हुए जाती है एक लाइन खींची गई है, उनको देशांतर की जो मानक रेखा है, यानी जैसे इक्वेटर आपने जीरो डिग्री किया, इसके उत्तर और दक्षिण में क्या कहा, उत्तरी और दक्षिणी गोलार्ध, जबकि इस देशांतर लाइन के, ठीक है, देशांतर लाइन समय के लिए होता है, इसका जो ईस्टर्न पोर्शन होगा पूरा इधर वाला पोर्शन, इसको बोला गया पूर्वी गोलार्ध, और इसका जो वेस्टर्न पोर्शन होगा इसको बोला गया है क्या, पश्चिमी गोलार्ध। क्या बोला गया है, पश्चिमी गोलार्ध। ठीक है, ये आप लोग ध्यान रखना, पूर्वी गोलार्ध, पश्चिमी गोलार्ध, दक्षिणी गोलार्ध और उत्तरी गोलार्ध, ये आपको ध्यान रखना है। तो भारत किस गोलार्ध में उत्तरी, क्योंकि भारत की पोजीशन देखोगे अगर आप में मैप में या अपने जो भी आप जो भी आपके पास है ग्लोब वगैरह, इसका जो गोलार्ध है उत्तरी गोलार्ध है। अब इनका क्या होता है, हमेशा याद रखना, एक अक्षांशीय और देशांतरी विस्तार होता है।
अक्षांशीय विस्तार क्या होगा, जैसे कोई राष्ट्र है, जैसे ग्लोब है, तो जो इस प्रकार की जो लाइनें खींची जाती हैं, ठीक है, जैसे भारत है, भारत का ये पॉइंट है और ऐसे यहाँ का पॉइंट है, तो इन दोनों के बीच यानी इस प्रकार की जो लाइनें हैं इनके इनको बोला जाता है अक्षांश रेखाएं। जबकि अगर हम भारत को इस प्रकार की खड़ी लाइनों से दिखाएंगे तो उसको बोला जाएगा देशांतरी। तो क्या पूछ सकता है क्वेश्चन, भारत का अक्षांशीय और देशांतरी विस्तार क्या है? तो सबसे पहले लिखो भारत का अक्षांशीय विस्तार, भारत का अक्षांशीय विस्तार। अक्षांशीय विस्तार का क्या मतलब होता है, जैसे जीरो डिग्री कहा मैंने, देखिए मैंने ये कहा आपसे, ये मैंने कहा जीरो डिग्री, ठीक है। अब भारत की लोकेशन कहीं यहाँ है, यानी भारत उत्तरी गोलार्ध में, तो जीरो डिग्री के बाद ऐसी और डिग्री आएगी, अलग डिग्री की, तो भारत का जहां से टच होता है ये जीरो डिग्री के ऊपर को और जहां तक भारत का फैला हुआ है उसी को अक्षांशीय विस्तार कहेंगे। यानी भारत का ये जो पॉइंट है ऐसे यहाँ से ये यहाँ जहां भी भारत की बाउंड्री टच होती है और भारत की लास्ट बाउंड्री जहां टच होती है उन दोनों के बीच का जो विस्तार है कितना फैला हुआ है उसको बोला जाता है अक्षांशीय विस्तार। तो अक्षांशीय विस्तार है आठ डिग्री चार मिनट उत्तरी से आठ डिग्री चार मिनट उत्तर लिखा होगा पीछे से, ठीक है, उत्तर लिखा होगा यानी नॉर्थ गोलार्ध में, यानी उत्तरी गोलार्ध में, इसलिए उत्तर लिखा है। आठ डिग्री चार मिनट उत्तरी गोलार्ध से सैंतीस डिग्री छह मिनट उत्तरी गोलार्ध तक, ये आपको ध्यान रखना है, सैंतीस डिग्री छह मिनट उत्तरी गोलार्ध। भारत इतने में फैला हुआ है, ये ध्यान रखना। आठ डिग्री चार मिनट उत्तरी गोलार्ध से सैंतीस डिग्री छह मिनट उत्तरी गोलार्ध तक भारत का, और दोनों के पीछे उत्तर लिखा होना चाहिए क्योंकि इसका ये मतलब है क्योंकि भारत उत्तरी गोलार्ध में, ठीक है। ऐसे ही भारत का एक देशांतरी विस्तार होगा, देशांतरी विस्तार, ठीक है, देशांतरी विस्तार। अगर आपसे पूछता है भारत का देशांतरी विस्तार क्या है, देशांतर का मतलब क्या होता है, ये बेसिकली समय के लिए होती है, वो इस प्रकार की खड़ी लाइनें होती है। तो भारत का सबसे वेस्टर्न पोर्शन जहां भी टच करेगा और भारत का सबसे ईस्टर्न पोर्शन होगा, उन दोनों का जो मतलब विस्तार है, ये कौन सी लाइन है और ये जो अरुणाचल प्रदेश की ओर टच कर रही है वो कौन सी लाइन है, उसको बोला जाता है। तो जो भारत का देशांतरी विस्तार है उसके पीछे याद रखना पूर्वी लिखा होना चाहिए क्योंकि भारत पूर्वी गोलार्ध में देशांतर के अकॉर्डिंग, ठीक है, जैसे अक्षांश के हिसाब से तो उत्तरी गोलार्ध और देशांतर के हिसाब से पूर्वी गोलार्ध में, ठीक है, ये आप लोगों को ध्यान रखना है। तो अड़सठ डिग्री सात मिनट पूर्व से अड़सठ डिग्री सात मिनट पूर्व लिखा होना चाहिए, ठीक है, इसका मतलब पूर्वी गोलार्ध से यहां से लेकर भारत एक्सटेंड करता है सत्तानवे डिग्री 25 मिनट तक, ठीक है, सत्तानवे डिग्री 25 मिनट पूर्व तक, ये है भारत का देशांतरी विस्तार। अब देखो ये मैं क्या कहना चाह रहा हूं, इसका ये मतलब है पहले वाले का कि भारत की जो ये लाइन है जीरो डिग्री जैसे बताया था ना इक्वेटर, उससे ऊपर की ओर आओगे तो भारत आठवीं डिग्री, आठ डिग्री तीन मिनट चार मिनट उत्तरी से शुरू होता है। भारत का जो एक्सटेंशन है वो सैंतीस डिग्री छह मिनट तक जाए, जबकि देशांतरी विस्तार भारत यहाँ से शुरू होता है जिसका अड़सठ डिग्री सात मिनट पूर्वी से लेकर लास्ट कहाँ तक फैला हुआ है आपका संतानवे डिग्री पच्चीस मिनट पूर्व तक, ठीक है, अक्षांशीय और देशांतरी। अब क्वेश्चन क्या पूछ सकता है, हो सकता है आपसे पूछे भारत का अक्षांशीय विस्तार कुल कितना है, वहां बेहोश होने से बढ़िया इन दोनों के बीच का गैप लिख लेना, ठीक है। सैंतीस डिग्री छह मिनट से आठ डिग्री चार मिनट को माइनस कर देना, लगभग अट्ठाईस उनतीस के आसपास आएगा। इतना भारत का अक्षांशीय विस्तार है। और भारत का कुल देशांतरी विस्तार पूछेगा तो इन दोनों का गैप देख लेना, लगभग उनतीस तीस के आसपास ही ये भी आएगा, समथिंग अट्ठाईस उनतीस उनतीस तीस, इन दोनों के बीच का गैप लिख लेना कि भारत का टोटल कितना है, ठीक है। अब देखिए किसी भी देश के पास जैसे जो अक्षांशीय देशांतरी विस्तार होता है, भारत का कोई ना कोई ऐसा पॉइंट होगा कि नहीं होगा जो भारत का सबसे साउथ में होगा, कोई ना कोई ऐसा पॉइंट होगा भारत का जो सबसे नॉर्थ में होगा जहां से भारत का लास्ट पॉइंट बोला जाएगा, कोई ऐसा पॉइंट होगा सबसे वेस्ट में होगा, कोई ऐसा पॉइंट होगा सबसे ईस्ट में होगा। तो भारत के चारों पॉइंट आपको याद होना चाहिए। तो भारत का सबसे पहले लिख लीजिए आप दक्षिणी बिंदु, यानी जो साउथ ईस्ट पोर्शन है इंडिया का वो कौन सा है, उसको बोला जाता है इंदिरा पॉइंट, ठीक है। भारत का दक्षिणी बिंदु यानी साउथ का जो पॉइंट है उसको बोला जाता है इंदिरा पॉइंट। आज क्योंकि बेसिक क्लास है मैं आपको बताऊंगा कि कैसे हमने आगे बढ़ना है, ठीक है। इंदिरा पॉइंट। ऐसे ही भारत का कोई ना कोई उत्तरी बिंदु होगा, सबसे नॉर्थ में जो होगा उत्तरी बिंदु, इसको बोला जाता है इंदिरा कॉल। क्या बोला जाता है? इंदिरा कॉल, ठीक है। ऐसे ही भारत का कोई ना कोई वेस्टर्न बिंदु होगा, यानी पश्चिमी बिंदु जिसको बोला जाता है, पश्चिमी बिंदु यानी वेस्टर्न, ये बोला जाता है गोहर मोती, यानी जो कच्छ का रन है अपने आप सर क्रीक जिसको बोलते हैं, वहां पर एक जगह पड़ती है, उसको बोला जाता है गोहर मोती, जो कि गुजरात में पड़ता है, ठीक है। गुहर मोती ये गुजरात में होगा, ब्रैकेट में लिख लेना, यहाँ कहीं है, ठीक है, यहाँ कहीं। और जो भारत का सबसे पूर्वी बिंदु है, सबसे ईस्टर्न पॉइंट पे जो बिंदु है, उसको बोला जाता है आपका किबूथू, जो कि कहाँ पड़ता है अपने आप में अरुणाचल प्रदेश में, ठीक है। किबूथू, किबीथू, ये अरुणाचल प्रदेश बेसिक चीज है, इसीलिए मैं आपको बेसिक से शुरू कर रहा हूं और इसको धीरे धीरे अपने आप में हार्ड बनता जाएगा, लेकिन आपको मैं इजीली समझा दूंगा। देखो भारत का दक्षिणी बिंदु जो है इंदिरा पॉइंट, वो निकोबार द्वीप समूह में, यहाँ अंडमान निकोबार देखना अपने मैप में, यहाँ कहीं आपको अंडमान निकोबार दिखेगा, वहीं पे अपना दक्षिणतम बिंदु है। और जबकि जो भारत का उत्तरी बिंदु है इंदिरा कॉल, इस पोर्शन में कहीं दिखेगा, मतलब आपको दिखेगा नहीं मैप में, ठीक है, ध्यान रखना है आपको। और ये गुजरात में और वो अरुणाचल प्रदेश में। लेकिन एक चीज ध्यान रखना, अगर आपसे पूछता है कि भारत का मुख्य बिंदु का दक्षिणी बिंदु पॉइंट कौन सा है, मुख्य मतलब मेन लैंड का, ये तो समुद्र का इलाका हो गया, ये तो हट गया नीचे ना, तो मेन लैंड यहाँ है ये, तो कन्याकुमारी नामक जगह पे जो तमिलनाडु में पड़ती है वहां पे इसका दक्षिणी बिंदु है, मेन मतलब मुख्य भूमि में, उसको बोला जाता है केप कोमोरिन। क्या बोला जाता है? केप कोमोरिन। तो लिखो मुख्य भूमि पर, मुख्य भूमि पर दक्षिणी बिंदु, साउथ ईस्ट पोर्शन इंडिया का क्या है? केप कोमोरिन, केप कोमोरिन है, ठीक है, इसको ध्यान रखना, जो कि ब्रैकेट में लिख दो कन्याकुमारी में है, कन्याकुमारी। एक एक चीज हमने समझनी है तो हमारा इजीली यहाँ से क्वेश्चन बनने शुरू हो जाएंगे, ठीक है। दक्षिण बिंदु यहाँ पे है और जबकि आपका वैसे नॉर्मल है इंदिरा पॉइंट, ये आपके हो गए। अब देखो भारत का कोई ना कोई एरिया होगा, जैसे भारत है इसका कोई ना कोई क्षेत्रफल होगा। टोटल जो क्षेत्रफल है भारत का वो है बत्तीस लाख क्षेत्रफल, ठीक है। कभी वैसे पूछेगा नहीं लेकिन आइडिया तो होना चाहिए। बत्तीस लाख आठ हजार, मतलब बत्तीस लाख आठ हजार वर्ग किलोमीटर के समथिंग, ठीक है। बत्तीस दशमलव आठ लाख वर्ग किलोमीटर लिख लो, बत्तीस दशमलव आठ लाख स्क्वायर किलोमीटर यानी वर्ग किलोमीटर, ठीक है। ये भारत का टोटल क्षेत्रफल है जो कि विश्व के कुल क्षेत्रफल का कितना है, 2.4%। यानी अगर आपसे कभी पूछता है भारत जो का जो क्षेत्रफल है, टोटल एरिया है, विश्व के टोटल एरिया का, विश्व के टोटल एरिया का कितना है कहेगा तो 2.4% उसको बता देना है, ठीक है। 2.4% है विश्व के क्षेत्रफल का। आपसे पूछता है भारत जो है विश्व में टोटल क्षेत्रफल की दृष्टि से कौन से स्थान पे है, क्षेत्रफल में सेवंथ पोजीशन में है, सेवंथ वर्ल्ड में, ठीक है। भारत विश्व में सातवीं पोजीशन पे है। जबकि अगर आपसे पूछता है कि भारत के बड़े जो देश हैं वो कौन सा है, सबसे बड़ा रसिया है यानी रूस, उसके बाद कौन सा है, कनाडा है, ठीक है। ये आप लोगों को ध्यान रखना है और हमने सब नहीं पढ़ने, रूस और कनाडा दो आप लोग याद रखना। पहले पोजीशन में रूस है विश्व का सबसे बड़ा क्षेत्रफल, दूसरा कनाडा है, साउथ में भारत है, बाकी तीसरा अमेरिका। एक एनसीईआरटी देती है ओल्ड वाली, वो चाइना कहती है, न्यू एनसीईआरटी अमेरिका कहती है, वो हमने नहीं पढ़ना है, ठीक है। तो सातवां बड़ा देश है, ये आपको याद रखना है। अब देखो बहुत हल्के क्वेश्चन, सबसे छोटा राज्य कौन, सबसे बड़ा राज्य कौन सा है क्षेत्रफल की दृष्टि से, राजस्थान, कहीं नहीं है पूछने वाला आपसे, ठीक है, बहुत हल्के क्वेश्चन है राजस्थान। और सबसे छोटा पूछता है तो गोवा, सबसे छोटा गोवा है, ठीक है। ये एक बेसिक आइडिया मैंने आपको दिया कि ये जो क्षेत्रफल की दृष्टि से कौन कहाँ पे है। अब जो आपका मेन क्वेश्चन आता है, आपका जो एक क्वेश्चन पूछा जा सकता है, आपने पुदुचेरी नाम सुना होगा जिसको पांडिचेरी कहते हैं, वो तीन स्टेट में फैला हुआ है, उसको मिलाने को पूछता है। पहला यहाँ से अब शुरुआत होती है क्वेश्चन की, ठीक है। ये तो एक हल्का सा आइडिया था। तो पहला पॉइंट आपने लिखना है जो आपसे पूछा जा सकता है कि पुडुचेरी केंद्र शासित प्रदेश कितने राज्यों में फैला है, तो लिखो पुडुचेरी, लिखो तीन राज्यों में, यानी तीन अलग अलग स्टेट में है, ठीक है। इसका कुछ भाग आपका दूसरा कहाँ है, कहाँ है ये पूछता है आपसे। देखो मिलाने को पूछ सकता है। एक जगह पड़ती है यनम, यनम लिखो, ठीक है। एक पड़ती है माहे, ठीक है, यनम हो गया, माहे है। इसी के साथ एक जगह पड़ती है कराईकल, क्या पड़ती है, कराईकल, कराईकल, जो यनम है वो है आंध्र प्रदेश में, कराईकल है तमिलनाडु में, माहे है केरला में। यानी जो पुडुचेरी है आपसे मिलाने को पूछेगा, आप कहीं मैप में देखना अपना, यहाँ कहीं पुडुचेरी होगा, यहीं पे यनम होगा आंध्र प्रदेश में, यहाँ आपका तमिलनाडु में केरल में, यहाँ पे तमिलनाडु में कराईकल लिखा होगा और यहाँ पे कहीं माहे लिखा होगा। तो कौन सा केंद्र शासित प्रदेश तीन अलग अलग राज्यों में फैला है? पुडुचेरी। और ये मिलाने को पूछता है यनम कहाँ है, कराईकल कहाँ है, माहे कहाँ है, और ये तीन के तीन पुडुचेरी के हिस्से हैं। एक क्वेश्चन यहाँ से आपका बन सकता है, इसको ध्यान रखना है, ठीक है। वो तो अभी तक मैं बेसिक आपको आइडिया बता रहा था। दूसरा क्वेश्चन जो बन सकता है, भारत के को दो ऐसे राज्यों के नाम बताओ जो अंतर्राष्ट्रीय सीमा को तो छूते ही छूते हैं, यानी इंटरनेशनल के साथ बाउंड्री बनाते ही बनाते हैं, साथ ही साथ वो समुद्र के साथ सीमा भी बनाते हैं। अगर आपके पास मैप है तो यहाँ देखना ये पूरा का पूरा इलाका समुद्र का होगा, यहाँ तक बे ऑफ बंगाल और अरबियन सी है। यहाँ आपको गुजरात दिखेगा और यहीं पे पाकिस्तान दिखेगा, पहला। दूसरा यहाँ जो बे ऑफ बंगाल यानी हिंद महासागर का इलाका है और यहाँ पे पश्चिम बंगाल दिखेगा, बगल में बांग्लादेश दिखेगा। तो दो ऐसे राज्य हैं भारत के राज्य जो अंतर्राष्ट्रीय प्लस कौन सी सीमा बनाते हैं, समुद्री सीमा, ठीक है। तो यहाँ पे लिखो अंतर्राष्ट्रीय इंटरनेशनल प्लस समुद्री सीमा। अब आप कहोगे सर आप तो ये ऐसे कैसे याद करें, तभी कहा कि मैप पकड़ो, मैप से कंफर्म हो जाता है कि गुजरात देखोगे बगल में पाकिस्तान को छू रहा है और वहां पे समुद्र को भी छू रहा होगा, और दूसरा पश्चिम बंगाल यानी वेस्टर्न बंगाल, पश्चिम बंगाल, ठीक है। ये भी आपको ध्यान रखना है, ये इंपॉर्टेंट कर देना कि क्या पता कौन सा कभी आपसे पूछ दे वाला क्वेश्चन, ये आप लोगों ने ध्यान रखना है। अब देखो भारत की कहीं ना कहीं मानते हो आप यहाँ से यहाँ तक कोई ना कोई डिस्टेंस होगी, यानी उत्तर से दक्षिण तक कितना फैला है, और ये भी मानते हो कि कहीं ना कहीं पश्चिम से पूर्व से पश्चिम ये कितना फैला है, बिल्कुल आपको पता होना चाहिए। तो भारत की लिखो उत्तर से दक्षिण कितना फैला है, ठीक है। ये जो उत्तर से दक्षिण फैला है ये फैला है बत्तीस सौ के आसपास लगभग। इसकी जो टोटल डिस्टेंस है आपको देखने को मिलेगी बत्तीस सौ चौदह किलोमीटर के आसपास देखने को मिलेगी, यानी three two one four kilometre. और जबकि ये पश्चिम पूर्व से पश्चिम या पश्चिम से पूर्व जो भी कहते हो, कहते हो ईस्ट से वेस्ट या वेस्ट से ईस्ट जहां भी कहते हो, ये टोटल फैला हुआ है आपका उनतीस सौ तैंतीस किलोमीटर, यानी two nine three three kilometre, two nine three three kilometre. तो कौन सा ज्यादा है? ये वाला ज्यादा है। तो भारत की ये जो लेंथ है ये ज्यादा है इन कंपैरिजन टू ये, ठीक है। ये आपको इसकी दोनों डिस्टेंस आपको याद रखनी है। अब देखो एक मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन मैं आपको बताता हूँ, तीसरा जो यहाँ से क्वेश्चन आता है इसको नोट कर लीजिए। अब मैं आपको बताता हूँ मानक समय रेखा के बारे में, ठीक है। मानक समय रेखा भारत के कितने राज्यों से होकर गुजरती है और कौन सी है ये आपको पता होना चाहिए। मानक समय रेखा देखो, मानक समय रेखा का मतलब क्या होता है? एक ऐसी रेखा जहां से जहां जहां के समय को पूरे भारत का समय माना गया, मानक समय रेखा कौन सी है अगर आपसे पूछता है, यानी मानक देशांतर रेखा भी लिखा होगा आपको, ठीक है, साढ़े बयासी डिग्री, यानी साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी रेखा को जो बोलते हैं भारत का मानक समय रेखा बोलते हैं, यानी साढ़े बयासी बोलते हैं इसको, ठीक है, ब्रैकेट में पूर्वी लिखना मतलब। अब क्या होता है देखिए, भारत में एक समय, अब ये जो होता है देशांतर होती हैं, देशांतर लाइनों का मुख्य काम क्या होता है, समय बताना। अब भारत में यहाँ भी देशांतर होगा, यहाँ भी, और एक देशांतर के बीच चार मिनट का अंतर होता है। सपोज जैसे मैंने क्या कहा आपसे, भारत का लगभग अड़सठ से कितना बताया था, 97 के आसपास बताया था ना मैंने देशांतर स्टार्टिंग में, तो 68 से 69 जाओगे चार मिनट का अंतर, फिर चार मिनट, फिर चार मिनट, चार मिनट, चार मिनट, तो टोटल अगर भारत के लाइन अगर तीस का गैप है, देशांतरी गैप, एक में चार का अंतर आ रहा है तो तीस में आ जाएगा आपका 120 मिनट का अंतर। अब बताओ भारत के सबसे पूर्वी और सबसे पश्चिमी बिंदु में, यानी सबसे पश्चिमी और सबसे पूर्वी बिंदु में जाने पे 120 मिनट यानी टू our का अंतर आ रहा था। अब आप बताओ, यहाँ से दूरदर्शन में कहा कि गुजरात वालों से आठ बजे समाचार प्रकाशित होगा, अनाउंसमेंट कर दिया दूरदर्शन ने। आंध्र प्रदेश वाला कब अरुणाचल प्रदेश वाला कब देखेगा उसको, उसमें तो दो घंटे का गैप आ गया, यानी यहाँ आठ बजा होगा तो यहाँ छह ही बजा होगा, एक मिसमैच हो गया ना। कोई फ्लाइट है, आप आंध्र प्रदेश में रहते हैं, एयर इंडिया ने कहा कि जो फ्लाइट होगी दिल्ली से जो है अपना सुबह सात बजे क्या करेगी, उड़ान भरेगी, और आप आंध्र प्रदेश के हैं, आपने कहा चलो सात बजे, लेकिन अगर कोई गुजरात का पैसेंजर होगा वो कब पहुंचेगा वहाँ, खुद सोचो वो तो नौ बजे पहुंचेगा, उसके यहाँ तो टाइम का गैप आ गया ना। तो इसीलिए हमने एक ऐसा समय लिया, हमने कहा कि वो पूरे देश का एक ही समय उसी को माना जाएगा और उसी को लिया गया है साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी। इसको देशांतर, मानक देशांतर भी पूछ सकता है आपसे, ठीक है, मानक देशांतर भी लिखा हो सकता है, मानक याम्योत्तर भी लिखा होता है, इस टाइप का कुछ लिखा होगा, आप लोग देखना। तो ये होगा कि साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी देशांतर, और ये पांच राज्यों से होकर गुजरता है, ध्यान रखना कितने राज्यों से, पांच राज्यों से। और ये क्वेश्चन पूछता है कौन कौन से पांच राज्य हैं, यूपी, एमपी, छत्तीसगढ़, ओडिशा, आंध्र प्रदेश, ठीक है। यानी इस प्रकार से होगा, देखना ये ऐसे ऐसे गुजरा हो, यहाँ कहीं से होगा, ऐसे इस प्रकार से होगा, ये इस प्रकार से आपको दिखेगी। और ये बोला गया साढ़े बयासी डिग्री, ठीक है, बयासी डिग्री, ये साढ़े बयासी डिग्री, ये पांच राज्यों से होकर गुजरती है और यही भारत का मानक समय है। और ये जो लिया गया है ये यूपी के मिर्जापुर या इलाहाबाद के नैनी से, यूपी के मिर्जापुर या इलाहाबाद के नहीं नहीं, अब आपको बताता हूं, देखो दोनों आंसर आपको दिखेंगे। कई किताबें देती हैं जो भारत का मानक समय लिया गया वो कहाँ से लिया गया, कई जगह आपको यूपी के मिर्जापुर में दिखेगा, यूपी के मिर्जापुर से तो जो वहां पे समय होगा वही पूरे भारत का होगा। कई जगह दिखेगा आपको इलाहाबाद के नैनी से, तो एक ही ऑप्शन आपको पेपर में देखने को मिलेगा, तो ध्यान देना, या तो इलाहाबाद का नैनी आएगा, यूपी के मिर्जापुर। दूसरा क्वेश्चन, भारत में मानक समय कितने राज्यों से होकर गुजरती है, भारत में मानक समय किन किन राज्यों से होकर गुजरती है, अपनी मैप खोलो, उसमें देखो साढ़े बयासी डिग्री एक लाइन जारी होगी ऊपर से इस प्रकार से, उसको देखो किन किन राज्यों से होकर ट्रेस कर रहे हो उसको, मतलब अब वो यहाँ नहीं होगा, ठीक है। आप मत कहना कि सर यहाँ भी तो टच है, वो यूपी से लिया गया तो यूपी से ही शुरुआत होगी, वो तो मैंने खाली मैप दिखाने को, सपोज ये है मिर्जापुर यूपी, यहाँ से शुरुआत होगी, अब यहाँ नहीं होगी वो, ठीक है। आपको सिर्फ ये देखना है यूपी के मिर्जापुर से किन किन राज्यों से होकर जा रही है, ये वाला देखना है यूपी के मिर्जापुर से। अब देखिए मानक समय रेखा के बाद जो आपको अगला देखना है वो कितने राज्यों से, कर्क रेखा। एक होती है मानक समय रेखा भारत के लिए इंपॉर्टेंट, दूसरी भारत के लिए कर्क रेखा इंपॉर्टेंट। अब कर्क रेखा क्या होती है मैं आपको बताता हूँ। कर्क रेखा तो सीधे लिखो, भारत में आठ राज्यों से, भारत के आठ राज्यों से, आठ राज्यों से, ठीक है। देखो मैंने आपको क्या बताया, जैसे एक ग्लोब है, ठीक, इसके बीचों बीच एक काल्पनिक रेखा जाती है जिसको जीरो डिग्री इक्वेटर बोलते हैं या विषुवत रेखा बोलते हैं। इसी से साढ़े तेईस डिग्री उत्तर की ओर, साढ़े तेईस डिग्री दक्षिण की ओर दो लाइनें और जाती हैं, जो उत्तर वाली साढ़े तेईस होती है, यानी तेईस दशमलव तेईस डिग्री तीस मिनट, इसको बोलते हैं कर्क रेखा। और इसी के पैरेलल जो है साढ़े तेईस डिग्री साउथ की ओर जो लाइन होती है उसको बोलते हैं मकर रेखा। तो जो साढ़े तेईस डिग्री है वो भारत के बीचों बीच होके जाती है। जैसे आप लोग मैप में देखना, भारत ऐसे यहाँ पे भारत की कहीं लोकेशन होगी, तो भारत में कितने राज्यों से अगर कर्क रेखा होकर गुजरती पूछेगा तो आप लोग आठ राज्यों के नाम बताना, उनके नाम देखो क्या क्या हैं। तो आठ राज्य कौन कौन से हैं उनके नाम पूछता है आपसे। आठ राज्यों से कर्क रेखा होकर गुजरती है वो इस प्रकार से है, जैसे यहाँ है गुजरात से लेके यहाँ को ऐसे जाएगी, ठीक है, ये इस प्रकार से कुछ जाएगी और इसको बोला जाता है साढ़े तेईस डिग्री, तेईस डिग्री तीस मिनट उत्तरी अक्षांश से ये कर्क रेखा होती है। तो भारत में आठ राज्यों से होकर गुजरती है वो, उसका नाम पूछता है। तो इधर से शुरुआत हो रही है, खुद देखिए अपने मैप में, पहला लिखा होगा आपका राजस्थान, ठीक है, दूसरा उसके मतलब पहला गुजरात, पहला क्या लिखा मैंने गुजरात लिख दिया, इधर लिख दिया, ठीक है, दूसरा राजस्थान, उसके बगल में एमपी दिखेगा आपको, दिख रहा होगा, जस्ट बगल में आपको झारखंड दिखेगा जेएच, हल्का सा आपको छत्तीसगढ़ को छुएगा सीएच, उसके बाद वेस्ट बंगाल को डब्ल्यूबी, उसके बाद त्रिपुरा, त्रिपुरा और मिजोरम, मिजोरम, ठीक है। ये भारत के आठ राज्य हैं जिनसे कर्क रेखा होकर गुजरती है और ये मोस्ट इंपोर्टेंट है, पेपर में पूछेगा आपसे कि भारत में कर्क रेखा किन किन राज्यों से होकर गुजरती है, किससे होकर गुजरती है, नहीं गुजरती। गुजरात, राजस्थान, एमपी, झारखंड, छत्तीसगढ़, वेस्ट बंगाल, त्रिपुरा एंड मिजोरम। ये खुद मैप में देखो, मैं कुछ नहीं कह रहा यार, आपके पास मैप है, साढ़े तेईस डिग्री दिख रहा होगा उसमें, यहाँ देखो लाइनों में लिखा होगा कहीं, उस लाइन को ट्रेस करो। ऐसे ही आपका जो मानक समय रेखा है उसको ट्रेस करो, आपको खुद पता चल जाएगा। ये था आपका किसके बारे में, मतलब जो मानक समय रेखाओं के बारे में। अब आपका जो आता है सबसे इंपॉर्टेंट चीज, कभी भी याद रखना, हर पेपर में जाओगे एक क्वेश्चन आपसे पूछेगा ही पूछेगा, पड़े, पड़ोसी देशों को छूने वाले राज्यों के नाम।
क्यों वहां जाके सर खुजलाने में लगे रहते हो, आज तक समझ नहीं आया। क्योंकि होता क्या है, चीज़ों को लाइटली लेते हैं, लगता है चलो पड़ोसी राज्य है छू ही लेगा कोई, कर ही लेंगे एग्जाम में, वो सब नॉर्थ ईस्ट के स्टेट के नाम दे देता है, मतलब कोई यहाँ के क्वेश्चन, क्योंकि हमने दिमाग ही नहीं लगाया, हम चाहते ही नहीं है अपने दिमाग को थोड़ा सा जोड़ देना। हमने क्या किया, हमने कहा पड़ोसी स्टेट है तुक्का लगा ही लेंगे। अरे भाई वहाँ जब नॉर्थ ईस्ट के वो देगा आपको तो आपको तो वो सेम ऑप्शन दिखेंगे, क्योंकि नॉर्थ ईस्ट में तो हर किसी को कंफ्यूज रहता है। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले इस प्रकार से चलना है, पड़ोसी देशों को छूने वाले राज्यों के नाम, जैसे पाकिस्तान है, देखो पाकिस्तान को कौन से राज्य भारत के टच करते हैं वो देखना है, ठीक है। अब मैप पकड़ो, पाकिस्तान का पूरा ये इलाका है, ये वाला इलाका पाकिस्तान का, यहाँ से यानी भारत के इस पोर्शन को कंप्लीटली पाकिस्तान से होता है। अब बताइए यहाँ कौन सा स्टेट बताया था मैंने, गुजरात। यहाँ कौन सा बताया था मैंने आपको, राजस्थान, ये वाले पोर्शन में। यहाँ पे हल्का सा क्या बताया था मैंने, पंजाब, और यहाँ क्या बताया था, जम्मू कश्मीर। तो हो तो गया, आप मैप पर खुद देख रहे हो, ऑप्शन आता है पाकिस्तान को छूने वाले कौन से राज्य, वहाँ हिमाचल प्रदेश दिखेगा, तो क्यों ऑप्शन मारोगे भाई, जब मैप को ट्रेस किया हुआ है, हिमाचल इधर दिखता है आपको, उत्तराखंड यहाँ दिखते हैं, ये तो यही वाले पोर्शन होंगे ना। तो ध्यान रखना इसको लद्दाख नहीं टच करता है। अब कहीं पता लगा पेपर में वहां इस बार लद्दाख दे दिया ऑप्शन, वहां कंफ्यूज, क्योंकि अपडेट ही नहीं है। बोला लद्दाख भी वही है यार, कश्मीर साइड, दिमाग लगा रहे हैं आंख बंद करके, हाँ लद्दाख वहीं तो है कश्मीर साइड, इसको भी छूता ही होगा। तो लद्दाख जो है इधर है, ये जैसे ये है, ये वाला पोर्शन इसमें कश्मीर का कर दिया, ये डिवाइड होने के बाद इस प्रकार से ये लद्दाख का इलाका यहाँ रह गया, ये लद्दाख इधर है, ठीक है, और ये कश्मीर का इलाका इधर है। तो पाकिस्तान को छूने वाले राज्यों के नाम अगर आपसे पूछते हैं, सीरीज से पढ़ो, आंख बंद करके नहीं पढ़ना है। ये कर दिया, ऐसे ऊपर की ओर बढ़ो, सबसे पहले गुजरात, फिर राजस्थान, फिर पंजाब, PUNB लिख दिया मैंने, ठीक है, आप समझ जाओगे, PB लिख देता हूँ, पंजाब, उसके बाद ऊपर J and K, Jammu and Kashmir, ठीक है। ये खुद आपको दिख रहा होगा चार स्टेट को छू रहे हैं, मतलब पाकिस्तान। दूसरा इसके बगल में चाइना भाई साहब हैं, तो चाइना को छूने वाले भारत के राज्य CH को लिख दिया मैंने। चीन को छूने वाले भारतीय राज्यों के नाम लिखो, अपने मैप को पकड़ो, ये चीन है, यहाँ ये पूरा का पूरा पोर्शन चाइना का है, यानी तिब्बत, साउथ तिब्बत या चाइना जो कहते हो। पहला लद्दाख लिखना, ठीक है, L लिख दिया मैंने, पहला क्या लिखोगे, लद्दाख लिखना, मैप में साथ साथ ही ट्रेस करना। उसी के बगल में नीचे हिमाचल देखो दिख रहा होगा, उसी के बगल में यूके दिखेगा, अब नहीं होगा बीच में यूके के बाद, क्योंकि नेपाल लग जाता है, वो हमारा उससे कोई लेना देना नहीं है। यूके के बाद जैसे ही नेपाल लगेगा तो नेपाल खत्म होते ही बगल में एक सिक्किम दिखेगा आपको, सिक्किम, ठीक है। और सिक्किम के जस्ट बगल में आपको क्या दिखेगा, एक अदर स्टेट दिखेगा, यहाँ अरुणाचल प्रदेश, एपी। ये बताओ, ये मैप से ट्रेस करने के बाद चीजें समझ आती हैं। पता लगा यार, बोला हम ऐसे ही पढ़ते जाएंगे हो जाएगा, कौन सा वहां टफ आ रहा है, चीन को छू, चीन का भारत का कौन सा राज्य चीन के साथ सीमा साझा नहीं करता है, असम, अरुणाचल प्रदेश, सिक्किम और उसके अलावा दे देगा कुछ भी ऐसे लद्दाख या जम्मू कश्मीर, तो वहाँ क्या मतलब इधर उधर एक दूसरे की कॉपी को झांकोगे, एक बता दे यार भाई, बता दे यार भाई, ऐसा कुछ नहीं होता। जब आप घर से तैयार करके जाओगे चीज़ें ईजिली आपकी क्या आ जाएंगी, समझ आ जाएंगी, ठीक है। चाइना, चाइना के बाद जो आता है आपका बगल में भारत का पड़ोसी देश, यहाँ देखो नेपाल। अब इन राज्यों का तो नेपाल से कोई संबंध नहीं, नेपाल से तो आप खुद ही जानेंगे। नेपाल के साथ टच करने वाले देखो सब मैप में देखो, ट्रेस करो, लिखना नहीं है इसको, आपको सिर्फ ट्रेस करना होगा, आपको हाईलाइट लगाना होगा, ठीक है। नेपाल को देखो, यहाँ नेपाल है, ये भाई साहब यहाँ आपको हमारा खुद का स्टेट दिखेगा उत्तराखंड, इसी के बगल में आपको यूपी, इसी के बगल में आपको बिहार, इसी के बगल में आपको वेस्ट बंगाल। यानी आपको सीधी सीधी बात है, उत्तराखंड जानते हैं आप, यूपी जानते हैं, उसके बगल में बिहार, ठीक है, ये यानी उत्तराखंड का इलाका, यूपी का इलाका, बिहार का इलाका, और साथ साथ ही उसके बगल में आपको एक आध स्टेट और दिखेंगे, उनके नाम खुद देख लीजिए आप, कहाँ पे आपको सिक्किम दिख रहा है और कहाँ आपको कौन सा एक नया स्टेट दिखेगा, ये सिक्किम के बाद वेस्ट बंगाल, ठीक है। देखो ये हो गया आपका वेस्ट बंगाल। तो आपका नेपाल के साथ सीमा साझा करने वाले जो वो हैं, मतलब क्या कहते हैं, राज्य हैं, उनके अगर आपको लोकेशन देखनी है तो क्या होगा, उत्तराखंड, यूपी, बिहार और वेस्ट बंगाल, और देखिए वहां पे सिक्किम है कि नहीं वो चेक करो। देखो ये कंप्लीट हो गया आपका सिक्किम। तो यूके, यूपी, बिहार, वेस्ट बंगाल, सिक्किम, ये आपके कौन कौन से ऐसे राज्य हैं जो नेपाल के साथ सीमा साझा करते हैं। कुछ नहीं करना यार, नेपाल को देखो, नेपाल के चारों ओर देख लो भारत के राज्य कौन कौन से हैं, आपके खुद ही सही हो जाएंगे वो। इसका नॉर्थ ईस्ट का कोई भी स्टेट वहां टच नहीं करता है, इसको ध्यान रखना है, ठीक है। अब आता है आपका नेपाल भी होगा तो भूटान ने क्या बिगाड़ा, भूटान को भी तैयार करो। भूटान के साथ कौन कौन सी भारत के राज्य सीमा बनाते हैं, सब पड़ोसी देश हैं, ठीक है। भूटान के साथ देखो, भूटान के साथ सीमा साझा करने वाले अगर आप राज्यों की बात करेंगे तो सब उधर ही गए हैं, सिक्किम, वेस्ट बंगाल, असम और अरुणाचल प्रदेश। यहाँ पे कहीं भूटान है, देखो यहाँ होगा कहीं भूटान। भूटान के जस्ट बगल में आपको सिक्किम दिखेगा, क्या दिखेगा, सिक्किम, ठीक है। दार्जिलिंग का इलाका वेस्ट बंगाल यहां से टच करेगा भूटान को जड़ से इसका, तो वेस्ट बंगाल हुआ वेस्ट बंगाल। असम का इलाका बहुत बड़ा है, पूरा का पूरा इलाका यहाँ आसाम दिखेगा आपको, असम, और लास्ट में थोड़ा सा हिस्सा उधर अरुणाचल प्रदेश। क्या हो गया, अरुणाचल प्रदेश। मैप को ट्रेस करते रहो और कुछ भी नहीं करना है आपको। जैसे ही मैप ट्रेस करोगे आपका सारा का सारा बन जाएगा। पड़ोसी देशों को छूने वाले राज्यों के आने की संभावना क्या है, बहुत हद तक बहुत ज़्यादा इसके चांसेस रहते हैं कि आपके पड़ोसी देशों को छूने वाले राज्यों के नाम पूछे, ठीक है। भूटान के बाद लास्ट बचता आपका बांग्लादेश। इतने जब कर दिए, और बांग्लादेश के साथ आने की संभावना ज़्यादा इसलिए रहती है क्योंकि आप लोगों को बांग्लादेश के साथ और म्यांमार के साथ कंफ्यूज रहता है, इसीलिए एग्जामिनर आपसे क्या करता है, बांग्लादेश को टच करने वाले राज्यों के नाम पूछ देता है। देखो बांग्लादेश को कौन कौन सा स्टेट टच करेगा, सिंपल सी बात है। बांग्लादेश जैसे आप यहां देखोगे पूरा बांग्लादेश का इलाका, ये वाला पोर्शन बांग्लादेश का है, तो इसके ईस्ट पोर्शन में देखो वेस्ट बंगाल दिख रहा होगा आपको, पश्चिम बंगाल। जैसे ही पश्चिम बंगाल दिखेगा, ऊपर का इलाका देखो आसाम दिखेगा, असम के थोड़ा सा नीचे मेघालय टच कर रहा होगा, ये सब आपको देखना है, ठीक है। बगल में देखो उसका त्रिपुरा सबसे फेमस है और उसके बगल में मिजोरम, ठीक है। यानी वेस्ट बंगाल, असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम। और ये कुछ भी नहीं है आपको, जैसे यहाँ पे अगर आपको बांग्लादेश दिखा इस प्रकार से, यहाँ वाले पोर्शन में आपको वेस्ट बंगाल दिख रहा होगा, यहाँ आपको इस वाले पोर्शन में पूरा असम दिख रहा होगा, थोड़ा सा यहाँ से आपको इस प्रकार से मेघालय दिख रहा होगा, यहाँ आपको कहीं त्रिपुरा दिख रहा होगा और यहाँ पे थोड़ा सा आपका मिजोरम दिख रहा होगा, ठीक है। तो ये आपको ट्रेस करने हैं, तो बांग्लादेश को नोट करना, इंपॉर्टेंट करना, बांग्लादेश को छूने वाले। अब इसी में एक फैक्ट है, त्रिपुरा के नीचे हाईलाइट कर लो, तीनों ओर से अंतर्राष्ट्रीय सीमा से घिरा हुआ राज्य, तीनों ओर से अंतर्राष्ट्रीय सीमा से घिरा है, अंतर्राष्ट्रीय सीमा से लगा राज्य। अगर आपसे कभी पूछता है कि तीन ओर से कौन सा राज्य भारत का अंतर्राष्ट्रीय सीमा से लगा हुआ है, त्रिपुरा लगा हुआ है, इसको ध्यान रखना, मोस्ट इंपोर्टेंट करना। दूसरा, बांग्लादेश के नीचे लिखो, भारत सर्वाधिक अंतर्राष्ट्रीय सीमा साझा इसी के साथ करता है। भारत की भारत की सर्वाधिक अंतर्राष्ट्रीय सीमा लगभग 4000 किलोमीटर के आसपास, ठीक है, सर्वाधिक अंतर्राष्ट्रीय सीमा, यानी भारत अगर अंतर्राष्ट्रीय सीमा साझा, भारत अगर भारत को देखोगे तो सर्वाधिक अंतर्राष्ट्रीय सीमा अगर भारत किसी देश के साथ साझा करता है तो वह है बांग्लादेश। तो बांग्लादेश के साथ सर्वाधिक अंतर्राष्ट्रीय सीमा साझा करने वाला मतलब भारत जो है सबसे ज्यादा सीमा बांग्लादेश के साथ क्या करता है, साझा। और इसके बाद जो आपका आता है वो नेक्स्ट आता है, वो आता है म्यांमार। म्यांमार को बहुत लोग लाइटली लेते हैं, इग्नोर करने में लगे रहते हैं, तो ये गलती मत करना। एक नंबर आपको चाहिए तो ये बेसिक आइडिया जो आज की क्लास है इससे एक नंबर, क्योंकि मैंने पहले दिन कहा कि बेसिक है, बिना बेसिक के मैं क्लास शुरू नहीं करूंगा। कल से आपकी थोड़ा उठती या थोड़ा हाई लेवल की क्लास देखने को मिल सकती है। हिमालय वगैरह, प्रायद्वीपीय भारत, भारत की जो प्रमुख पर्वत श्रृंखलाएं हैं, कहाँ कौन सी हैं, कौन से इलाके में किस चीज़ को क्या कहते हैं, वो आपका सब ncert based है। और ये मैं मान के चल रहा हूँ कि वो आपसे क्वेश्चन गलत नहीं होने वाले पेपर में। आप अगर उतना करोगे, आप बे बिना टेंशन के एग्जाम देने जाओ, खुशी खुशी एग्जाम देने जाओ, भूगोल में क्वेश्चन गलत नहीं होंगे, ठीक है। अब आता है आपका लास्ट म्यांमार के साथ। म्यांमार, अब आप कई लोगों को पता ही नहीं होगा म्यांमार है कहाँ पे, ठीक है। म्यांमार ये पोर्शन है, म्यांमार ये यहाँ दिख रहा है ना, ये बे ऑफ बंगाल के पास, ये यहाँ ये जो भारत का है, तो यहाँ से अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर का जो इलाका है वो किसको टच करता है, हल्का सा म्यांमार को टच करता है। तो म्यांमार को टच करने वाले जो भारत के राज्य हैं उनके अगर आप नाम लिखोगे, अरुणाचल प्रदेश, उसके नीचे नागालैंड, उसके नीचे मणिपुर, उसके नीचे मिजोरम। तो देखो ये इंपॉर्टेंट करना, क्योंकि ये बहुत लोग नहीं देखते हैं इस चीज़ को, मतलब आंध्र प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश के नीचे देखोगे आपको नागालैंड दिख रहा होगा, नागालैंड, ठीक है। उसके थोड़ा सा नीचे आए, नागालैंड के नीचे आपको जो अलग अलग राज्य दिखेगा वो दिखेगा मणिपुर, और उसके नीचे मिजोरम, उसके बगल में, ठीक है, मणिपुर। ये मेरे को लगता है कि आपका इस बार यही पूछेगा, मिजोरम। और इसका डेमो क्वेश्चन मैं आपको दे देता हूं, ठीक है। डेमो क्वेश्चन देखो क्या पूछेगा, भारत का कौन सा राज्य म्यांमार के साथ सीमा साझा नहीं करता है। वो थोड़ा सा घुमाने के लिए मेघालय, मणिपुर, मिजोरम, ठीक है, नागालैंड, इस प्रकार से ऑप्शन देता है। अब वहां क्या करते हैं ना, सर खुजलाने लग जाते हैं क्योंकि नाम सब सुने हैं, लोकेशन किसी की पता नहीं है। हाँ पता है कि नॉर्थ ईस्ट में होंगे यार, कहीं उधर ही है, असम कहाँ पे है, उसके असम को कौन कौन टच करेगा, मेघालय को कहाँ पे टच करेगा, मणिपुर को कौन सा टच करेगा, ध्यान ही नहीं रहता क्योंकि इतना हम लोग इसको हल्का लेते हैं। और तो इसको मेरे को लगता है कि इंपॉर्टेंट है। और ये कैसे समझ आएगा, जैसे इसको म्यांमार की लोकेशन देखो, ऊपर से टच करो, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर और इस साइड को मेघालय, इस प्रकार से। चलो इसको नहीं भी आता है तो आपको ये लिख दो, इसके ब्रैकेट में लिख दो, क्योंकि मुझे लग रहा है कि ये आ सकता है आपका अरुणा, अरुणा किसी का नाम है समझ लो, ठीक है, मामी, अरुणा मामी लिख दो या अरुणा ममी लिख दो। चलो ममी सुना होगा ना आपने, ममी होती थी पहले, मिस्र विस्र में जाना जाता था उसको, अरुणा ममी। अरु मतलब अरुणाचल प्रदेश, नाम मतलब नागालैंड, ममी मतलब मौ से, मौ से देखना, मौ वाला है तो मणिपुर, ठीक है, मी वाला होगा तो मिजोरम हो जाएगा, मणिपुर और मी के साथ कौन सा आ जाएगा, मिजोरम हो जाएगा, ममी, ठीक है। तो आपको अरुणा ममी करके ट्रिक याद रखनी है, तो म्यांमार वाला आपका हो जाएगा। तो क्विक रिवीजन आप तुरंत करो, सबसे पहले देखना, क्योंकि मुझे लग रहा है कि ये क्वेश्चन आ सकता है। पाकिस्तान को छूने वाले राज्य देखो, राजस्थान, गुजरात, पंजाब और जम्मू कश्मीर। राजस्थान, गुजरात मतलब गुजरात राजस्थान, गुजरात, राजस्थान, पंजाब और जे एंड के, जम्मू कश्मीर एक है, ठीक है, केंद्र शासित प्रदेश है, ध्यान रखना। दूसरा चाइना को छूने वाले, चाइना को देखो ऊपर से देखो लद्दाख, लद्दाख के जस्ट नीचे आओ हिमाचल, हिमाचल के जस्ट नीचे आओ उत्तराखंड, उत्तराखंड को छोड़ने के बाद सिक्किम और सिक्किम के बाद अरुणाचल प्रदेश, ठीक। उसके बाद तीसरा आपको मैंने बताया था नेपाल, नेपाल के साथ यूके, यूपी, बिहार, वेस्ट बंगाल, सिक्किम, ठीक है। उसके तुरंत बगल में कौन सा बताया था हमने, भूटान, भूटान यहाँ से सिक्किम, उसके नीचे वेस्ट बंगाल, उसके बगल में कौन सा होगा, जैसे भूटान के सिक्किम, सिक्किम के बगल में वेस्ट बंगाल, वेस्ट बंगाल के बगल में असम और अरुणाचल प्रदेश, असम प्लस अरुणाचल प्रदेश, ठीक है। भूटान, भूटान के जस्ट नीचे बगल में आपको कौन सा बताया था मैंने, बांग्लादेश, बी ए लिख दे, हाँ। यहाँ हो गया वेस्ट बंगाल, ऊपर हो गया असम, उसी के बगल में मेघालय, उसी के नीचे त्रिपुरा, उसी के बगल में मिजोरम, याद रखना। और लास्ट जो आपका मणिपुर, अरुणा वाला जो बताया था, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर और मिजोरम, ये आपको ध्यान रखना है। ये इंपॉर्टेंट से इंपॉर्टेंट कर देना है इनको, मोस्ट इंपॉर्टेंट आपके एग्जाम की दृष्टि से हो सकते हैं। इसको रटना नहीं है, इसको लोकेशन को ट्रेस करना है आपका, ये बहुत आसानी से बन जाएगा। अब कुछ फैक्ट आपके बचते हैं, एक लिख लो आप, पाक जल संधि किन देशों के बीच है। अगर आप यहाँ देखोगे, यहाँ आपको श्रीलंका दिखेगा, श्रीलंका और भारत के बीच में एक जल का संकरा सा रास्ता दिखेगा, इसको बोलते हैं पाक जल संधि, पाक जल संधि लिखो इंडिया प्लस श्रीलंका के मध्य, ठीक है। और ये है कहाँ पे? मन्नार की खाड़ी में, मन्नार की खाड़ी। मैप देखो, इधर देखो, यहाँ कहीं लिखा होगा मन्नार की खाड़ी, यहीं पे पाक स्ट्रेट लिखा होगा, पाक जल संधि, तो आपका दोनों बन जाएगा। पाक जल संधि किन दो देशों के बीच है ये बन जाएगा, ठीक है। एक लास्ट क्वेश्चन है, यहीं से कल शुरुआत करूंगा और आपका थोड़ा एडवांस लेवल ये वाला थोड़ा समझना है, हिमालय का विकास, ठीक है। अगर आपसे पूछता है हिमालय का विकास किन दो प्लेटों को टकराने से हुआ है, इसको मोस्ट इंपोर्टेंट करना, भारतीय प्लेट, भारतीय प्लेट प्लस यूरेशियन प्लेट के टकराने से, प्लेट के टकराने से, ठीक है, टकराने से। और इसको इंपॉर्टेंट कर देना कि हिमालय का विकास किन दो प्लेटों को टकराने से हुआ है, इसको मोस्ट इंपॉर्टेंट करना। यहीं से मैं शुरुआत करूंगा कल। हिमालय का विकास भारतीय प्लेट व यूरेशियन प्लेट के टकराने से हुआ है, ध्यान रखना। और अब आप कहोगे सर ये समझ में नहीं आई, क्या कहना चाह रहे हो आप, हमारे समझ में नहीं आ रहा। इसके लिए मैं आपको बता देता हूँ इसमें हुआ क्या था। सिंपल सी बात, एक मिनट की क्लास है, देखना इसमें क्या हुआ था। मैं इसको आप लोग नोट कर लीजिए, इसको मैं रेस करता हूँ, ठीक। पहले क्या हुआ करता था, एक दो बहुत बड़े भूखंड हुआ करते थे, अरबों करोड़ों, मतलब बहुत पहले ज्योग्राफी के टाइम में बहुत लंबा समय मान के चलिए, एक को बोला जाता था गोंडवाना लैंड, एक को बोला जाता था अंगारा लैंड, ठीक है। अब हुआ क्या, पृथ्वी के नीचे जो है हलचल होते रहती है, पृथ्वी के नीचे क्या होती रहती है, हलचलें होती रहती है, प्लेटें एक दूसरे से टकराते रहती हैं। तो बहुत सी ज्योग्राफिकल जो कंडीशंस थी पृथ्वी के अंदर बाहर, सब चीज़ को मिलाने के बाद यहाँ क्या हुआ था, जो भारत की जो प्लेट थी जहाँ पे भारत है, वो धीरे धीरे नॉर्दर्न पोर्शन की ओर खिसकने लगी। इस प्रकार से भारत की प्लेट जो थी उत्तर की ओर खिसकने लगी, और जैसे जैसे उत्तर की ओर धीरे धीरे खिसकी तो यहाँ पे एक टेथिस नाम का सागर हुआ करता था, टेथिस, ठीक है, टेथिस नाम का एक क्या था, सागर था, सिर्फ समझा रहा हूँ। अब इस सागर का कोई ना कोई अवसाद होगा, यानी मिट्टी विट्टी जो भी है उसमें पत्थर मिट्टी वगैरह अवसादी रूप में होगा। तो ये जो भारतीय प्लेट उत्तर की ओर खिसक रही थी, यहाँ से इसको एक मिली, यहाँ से एक प्लेट आई, उसका नाम था यूरेशियन प्लेट, यूरेशियन प्लेट, ठीक है। यूरेशियन प्लेट आई तो भारतीय प्लेट और यूरेशियन प्लेट की आपस में क्या हुई, टक्कर हुई है। जबकि ये यूरेशियन प्लेट भारतीय प्लेट से भारी थी और बड़ी थी, तो ये भारतीय प्लेट से भारी और बड़ी थी। जब दो प्लेटें पृथ्वी के अंदर आपस में टकराती हैं, आप अपने जो आप अपने जिस कॉपी में नोटबुक बना रहे हो उनमें दोनों हाथ ऐसे रखो और दोनों को उस पेज को जिस पेज में लिखे हो ऐसे पास लेके आओ उसी पेज में, तो बीच वाला पोर्शन उठने लग जाएगा। तो जो ये अवसाद था टेथिस नाम के सागर में, ये पोर्शन क्या होने लगा, धीरे धीरे ऊपर की ओर उठने लगा, और ऊपर की ओर उठने के रूप में इसने किसका निर्माण किया, हिमालय पर्वत का निर्माण किया, ठीक है। तो हिमालय क्या है, एक नवीन वलित पर्वत लिख लो, हिमालय क्या है, एक नवीन वलित पर्वत। नवीन का मतलब जो जिसमें अभी भी पर्वत निर्माणकारी घटनाएं हो रही हैं, वलित मतलब दो प्लेटों के टकराने से जब बीच वाला पोर्शन ऊपर की ओर उठता है उसी को वलन की प्रोसेस कहते हैं। यानी एक प्लेट इधर से आई, एक प्लेट इधर से आई, बीच वाला जो पोर्शन है वो इस प्रकार से उठने लगा, ठीक है, तो इसी को बोलते हैं नवीन वलित पर्वत। ये था आपका डे वन का एक बेसिक इंफॉर्मेशन, कोई क्लास नहीं, सब आपको ये आता होगा, बहुत हल्की चीज़ थी, इसको आपने रटना नहीं है, बहुत सिंपल तरीके से आपको पहले दिन की क्लास मैंने सिर्फ आइडिया दिया है ताकि मैं कल से आपको अगर समझाना शुरू कर दूं, तेज भगाना शुरू कर दूं, वो आपके दिमाग में ईजिली क्या हो सके, बैठ सके, ठीक है। फिर मिलता हूं आपके साथ फिर से एक बार पुनः आपको कृष्ण जन्माष्टमी की हार्दिक शुभकामनाएं। अपना ध्यान रखिए, thank you.